आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सोशल साइंस पेडागॉजी कैसे आप ट्रिक से हल कर सकते हैं, कम समय में अधिक प्रश्नों को आप कैसे हल कर पाएंगे। तो देखते रहिए इस वीडियो को शुरुआत से अंत तक। इसके साथ ही साथ हम आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर भी सॉल्व कराएंगे। तो सबसे पहले आपके सामने अगर कोई प्रश्न आता है, चार ऑप्शन अगर होते हैं तो आपको देखना है वहां पे कि कौन सा ऑप्शन इसका सही हो सकता है और कौन सा नहीं हो सकता, ताकि आप समझ पाएं कि इसमें से जो कूट वाले कई सारे प्रश्न हैं उसमें से आप कौन सा लगाएंगे। ए बी सही है, बी सी सही है, सी डी सही है या ए बी सी डी चारों सही है। तो सबसे पहले आपको ऑप्शन में देखना है कि अगर अवसर प्रदान किया गया दिया है किसी भी विकल्प में, ये जो कीवर्ड है ये एसएसटी के साथ साथ अन्य सब्जेक्ट की पेडागॉजी में भी हेल्प करेंगे। बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा अगर अवसर दिया जा रहा है तो वो विकल्प कभी गलत नहीं होगा। बस ध्यान रखिएगा, प्रश्न अगर सकारात्मक है तब, अगर प्रश्न में ही निगेटिव पूछ रहा है तब वो उसका उत्तर नहीं होगा। अभी क्वेश्चन कराएंगे तो आप समझ जाएंगे किस तरीके से इसको आपको अप्लाई करना है। प्रेरित करना, बच्चे को हमें क्या करना है, प्रोत्साहित करना है, प्रेरित करना है। इसके अलावा अगर क्वेश्चन में कहीं लिखा हुआ है कि बच्चे को हम सामाजिक विषय अगर पढ़ा रहे हैं, अगर उसके हम दैनिक जीवन से जोड़ करके पढ़ा रहे हैं, व्यावहारिक जीवन से जोड़ करके अगर इतिहास पढ़ा रहे हैं, भूगोल पढ़ा रहे हैं, तो वो ज़्यादा बेहतर ऑप्शन होगा। अगर हम विविध तरीकों का प्रयोग कर रहे हैं कक्षा में, हालांकि हावर्ड गार्डनर ने भी अपना बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया, उसमें बताया कि हम कई तरीकों से कक्षा में शिक्षण में अपने कई तरीकों को शामिल करें ताकि शिक्षण हमारा प्रभावशाली बन सके। खोज आधारित मौका देना हमें बच्चों को, और कुछ ऐसा क्रिएट करना है माहौल कक्षा में बच्चों में जानने की इच्छा बनी रहे, अर्थात जिज्ञासा पैदा करना है। वहीं पे अगर ऑप्शन में कहीं पे दंड देने की बात कही जा रही है, कहीं पे भेदभाव किया जा रहा है लड़का और लड़की में, तो वो विकल्प कभी सही नहीं होगा। अगर कहीं पे याद करने की बात कही जा रही, रट्टा लगवाया जा रहा है तो गलत होगा। केवल ही मात्र एकमात्र इस ऑप्शंस को भी ध्यान रखिएगा। अगर कहीं पे केवल एक ही पॉइंट पे जोड़ दिया जा रहा है या एकमात्र लिखा है तो उसका विकल्प सही नहीं होगा। जैसा कि हमने आपको बताया, रटना, याद करना, स्मरण दोहराना, ये निगेटिव ऑप्शंस की पहचान कराते हैं। बच्चे को हमें लालच नहीं देना है किसी प्रकार का कि बच्चा अगर स्कूल डेली आए उसके लिए हम उसको एक चॉकलेट दें। बच्चे की हमें उपेक्षा नहीं करनी, अगर कुछ कर रहा है तो उसको हम डिमोटिवेट नहीं करने, हमें डिमोटिवेट नहीं करना है। और कोई ज्योतिष आधारित कथन अगर मिल रहा है, भगवान तुम्हारा भला करेगा, पढ़ो या ना पढ़ो, चाहेंगे भगवान चाहेगा तो पास हो जाएंगे, है ना, ऐसा कुछ अगर ऑप्शन में दे रहा है तो विकल्प सही नहीं होगा। बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा चर्चा करने के अवसर देने हैं। बच्चों को जो भी हम सामाजिक विषय में पढ़ा रहे हैं, अगर कहीं पर ऐसा कुछ एक्टिविटी करने का मौका मिल रहा है या बाहर कहीं हमें घुमाने का मौका मिल रहा है, या जैसे अगर हम बात करें पॉलिटिकल साइंस की, तो इसमें अगर हम समाज के द्वारा समाज के बीच में जा करके लोगों से कुछ सीख रहे हैं कि ग्राम पंचायत क्या होती है, लेखपाल का क्या कार्य होता है, ये सारी चीज़ें अगर हम प्रैक्टिकली सीख रहे हैं तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। इसीलिए यहाँ पे कहा गया क्रियाशील अधिगम। अगर बच्चा कोई गलती कर रहा है या विद्यालय नहीं आ रहा है या सामाजिक विषय में इंटरेस्ट नहीं ले रहा है, इतिहास में इंटरेस्ट ले रहा है, भूगोल में नहीं ले रहा है, तो इसके पीछे हम सबसे पहले कारण पता करेंगे, है ना, और बच्चे को हम खोज का मौका देंगे। अगर ऑप्शन में कहीं निष्क्रिय दिया है, हतोत्साहित दिया है, तो ये निगेटिव होगा, ये थोड़ा सा इधर हो गए हैं ऑप्शंस। और अगर कहीं ऑप्शन में ठेस पहुंचाई जा रही संस्कृति को, तो ये निगेटिव ऑप्शन होगा। पाठ्यक्रम को पूरा करने पे ज्यादा हमें जोर नहीं देना है कि बस जल्दी से हम सिलेबस खत्म करें और आगे बढ़ें। ज्यादा हमें पाठ्यपुस्तक अंकों पे, ग्रेड पे जोर नहीं देना है कि बस जल्दी से बच्चे का आकलन कर रहे हैं और हम ग्रेडिंग उसको अप्लाई कर दें कि तुम फर्स्ट हो, तुम ए ग्रेड हो, तुम बी ग्रेड हो। रैंक निर्धारण अगर कहीं ऑप्शन में दिया है तो वो निगेटिव होगा। मान लिया पूछा जाता है कि एक सामाजिक विज्ञान की कक्षा में बच्चे का आकलन करने का उद्देश्य क्या है, तो एक ऑप्शन दे देगा पाठ्यक्रम पूरा करना, एक दे देगा रैंक निर्धारण करना, एक दे देगा उन्तीर्ण उत्तीर्ण या अनुत्तीर्ण। तो यहाँ पे आप क्या लगाएंगे, तीनों ही क्या हो जाएंगे, निगेटिव हो जाएंगे। बल्कि सामाजिक विज्ञान का उद्देश्य क्या होगा कि बच्चों को हम समाज के बारे में और उसकी भूमिका क्या है, जैसे इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र आप पढ़ते हैं, उसका क्या रोल है, ये बताया जाए, ना कि हम रैंक निर्धारित करने में, ठीक है। तो ये निगेटिव पॉजिटिव ऐसे ऑप्शंस को आप देख सकते हैं। बच्चे को करके सिखाना है, सर्वांगीण विकास पे जोर देना है। बच्चे को अगर सीमित रखा जाएगा तो निगेटिव हो जाएगा। विद्यालय से विद्यालय से अगर हम बच्चे को भगा रहे हैं निगेटिव हो जाएगा। वर्गीकरण कर रहे हैं तो भी निगेटिव हो जाएगा। बच्चे की हमें शिकायत नहीं करना है। नकल करना अगर कहीं ऑप्शन में दिया है तो निगेटिव हो जाएगा। अब हम बात करेंगे कि जब पेपर आपके सामने आता है तो वहां पर क्या आपको दिक्कत होती है। इस तरीके से आपको एक क्वेश्चन पेपर मिलेगा और यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि पहला जो है ये सभी को अनिवार्य करना है। ध्यान देने वाली बात यहाँ पे ये है कि भाग दो और भाग तीन, अगर आपका सब्जेक्ट सोशल साइंस है तो आप भाग तीन से क्वेश्चन को हल करिएगा। क्वेश्चन दोनों में ही इकतीस, क्वेश्चन नंबर इकतीस से ही शुरू होंगे। आइए दिखाते हैं। जैसे यहाँ पे आपका बाल विकास का 30 नंबर मतलब 30 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं, उसके बाद यहाँ पे गणित विज्ञान दिया है। तो अगर आपका सोशल साइंस है तो इसको आप टच मत करिएगा, 31 से छोड़ दीजिएगा। बहुत सारे बच्चे क्या है, क्वेश्चन नंबर 30 खत्म होता है, 31 से शुरू कर देते हैं, यहाँ पे पढ़ते नहीं। तो ये गलती आपको नहीं करनी है। आपका अगर सब्जेक्ट गणित गणित और विज्ञान है तो आप जरूर वही सॉल्व करेंगे, बट अगर आपका सब्जेक्ट यहाँ पे सोशल साइंस है तो थोड़ा सा आप नीचे स्क्रॉल करिएगा और यहाँ पे भाग तीन में आपको मिल जाएगा सोशल स्टडीज, सोशल साइंस लिखा होगा, यहाँ से आप पेपर को सॉल्व करिएगा। चलिए सॉल्व करते हैं पेपर और आपको दिखाते हैं कैसे निगेटिव पॉजिटिव का आप चयन यहाँ पे कर पाएंगे। जैसे यहीं पे हम आपको एक क्वेश्चन दिखा दें, एक कोई क्वेश्चन हम आपको हल करके दिखाते हैं।
जैसे यहाँ पे आप प्रश्न संख्या सत्तर देख पा रहे होंगे, यहाँ पे चार ऑप्शन में जो हमने आपको ट्रिक बताई है कैसे काम कर रही है। यहाँ पे याद करने की बात कही जा रही, मुख्य उद्देश्य पूछ रहा है हटा दीजिए, विभेद की बात कही जा रही हटा दीजिए, वर्गीकृत करने की बात कही जा रही हटा दीजिए, क्योंकि हम बच्चे को याद नहीं कराते हैं। आकलन का उद्देश्य याद कराना नहीं होता है, आकलन का उद्देश्य वर्गीकृत करना नहीं होता है कि बच्चे तुम फेल हो तुम पास हो इसको हम अलग अलग कर दें, या तुम फर्स्ट डिवीजन आए तुम सेकेंड डिवीजन आए तुमको अलग अलग कर दें। ये भेदभाव, ये वर्गीकरण नहीं होता आकलन का उद्देश्य, ठीक है। यहाँ पे भी विभेद की बात कही जा रही है। तो इस तरीके से आप ट्रिक से चारों विकल्प में बेहतर ऑप्शन को चूज कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आगे के वीडियो को। और वीडियो को अभी तक अगर आपने लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिएगा। एनसीईआरटी कक्षा छह सात आठ के लिए हमने सिविक्स, हिस्ट्री, ज्योग्राफी सब करा रहे हैं, जिसमें सिविक्स कंप्लीट हो चुकी है और आगे आने वाले वीडियो सब आपका कंप्लीट करा दिया जाएगा, जिनकी प्लेलिस्ट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। क्वेश्चन नंबर एक है आपके सामने, सामाजिक विज्ञान के अध्यापक अध्यापिका का मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए? पहला ऑप्शन, शिक्षार्थियों में प्रतिस्पर्धा जागृत करना। दूसरा ऑप्शन है, सभी तत्व जो समाज का निर्माण करते हैं उनके बीच के संबंधों का बोध कराना, शिक्षार्थियों को सामाजिक ऐतिहासिक तथ्य याद कराना, समाज में यथास्थिति बनाए रखने तथा सरकार के सभी निर्णयों को स्वीकार करने के लिए शिक्षार्थियों को तैयार करना। मुख्य उद्देश्य क्या होगा अगर आप सोशल साइंस पढ़ा रहे हैं एक टीचर होने के नाते? सबसे पहली बात, हम तथ्यों को याद नहीं कराएंगे, ये ऑप्शन खत्म हो गया। शिक्षार्थियों में प्रतिस्पर्धा मतलब कंपटीशन बढ़ाएं हो सकता था, लेकिन ये मुख्य उद्देश्य नहीं है, ठीक है। कंपटीशन एक हद तक जरूरी हो सकता है, लेकिन ये मुख्य उद्देश्य नहीं है, तो ये गलत हो गया। अब आपके पास बचे दो ऑप्शन। चौथा क्यों गलत होगा? क्योंकि यहाँ पे कहा जा रहा है बच्चों को इस हिसाब से तैयार करें कि सरकार के वे सभी निर्णय को स्वीकार करें, है ना, तो ये भी गलत है। अब मान लिया सरकार अगर कुछ गलत कर रही है तो क्या हम उन निर्णयों को भी स्वीकार कर लेंगे? नहीं, तो ये बात भी गलत हो गई। और यथास्थिति बनाए रखना, ये भी एक नेगेटिव ऑप्शन है कि यथास्थिति का मतलब क्या हुआ, जैसे को तैसा, जैसा है वैसे ही चलने दें, तो ये भी गलत है। तो यहाँ पे ऑप्शन आपको सही मिलेगा, सभी तत्व जो समाज का निर्माण करते हैं उनके बीच के संबंधों का बोध कराना, ये मुख्य उद्देश्य होगा। जो समाज से जुड़े हैं उनके बीच का जो रिलेशन है उसकी जानकारी दी जाए बच्चों को, तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही होगा। सामाजिक विज्ञान में आकलन का मुख्य उद्देश्य क्या है? अब आकलन का जो उद्देश्य है, जो बाल विकास में आपने पढ़ा है, जो हिंदी में पढ़ा है, वही काम आएगा, कुछ नया नहीं है। आकलन हम क्यों करते हैं? याद करने वाला ऑप्शन गलत हो गया अगर आपने ट्रिकी वीडियो देखा ढंग से।
याद करने वाली बात गलत हो गई, वर्गीकृत और चिन्हित करने वाली बात गलत हो गई, क्योंकि हम बच्चों का आकलन इसलिए नहीं करते हैं ताकि हम फेल और पास का चयन करें और अलग अलग करें, है ना। तीसरा ऑप्शन है शिक्षार्थियों के बीच विभेद को दर्शाने के लिए, या फिर लास्ट ऑप्शन है प्रतिपुष्ट देना तथा मानक स्थापित करना जिसको पाने के लिए वो प्रयासरत रहे। तो इसमें से मुख्य उद्देश्य आकलन का क्या है? तीन ऑप्शन तो हमने हटा दिए। आंसर बच्चा प्रतिपुष्टि देना। प्रतिपुष्टि का मतलब होता है फीडबैक, अर्थात हम क्या करेंगे, बच्चे को फीडबैक देंगे। जो भी आकलन के बाद आपने जो ऑब्जर्व किया है, जो आपने देखा है बच्चे की प्रगति स्तर का, उससे संबंधित हम फीडबैक देंगे, कहाँ पे सुधार की आवश्यकता है और कहाँ पे आवश्यकता नहीं है। ये फीडबैक देना मुख्य उद्देश्य होता है आकलन का। जैसे आपका वीकली टेस्ट होता है, क्विज होती है, मंथली टेस्ट होता है, है ना, बच्चों का जो आप टेस्ट लेते हैं तो उसका उद्देश्य यही होता है कि फीडबैक दिया जाए ताकि जहां पे भी बच्चे को समस्या आ रही है वहां पे बच्चा और वर्क करे और सुधार करे। सामाजिक विज्ञान की कक्षा में फिल्मों को एक प्रभावी शैक्षणिक उपकरण के रूप में उपयोग किया जा सकता है, क्यों? फिल्म का उपयोग क्यों कर रहे हैं हम? तो फिल्म जो है श्रव्य दृश्य दोनों का काम करती है। फिल्में कक्षा के भीतर बाहरी दुनिया को ला सकती हैं, ठीक है। दूसरा ऑप्शन, फिल्में अनदेखे और अनसुने संदर्भों को खोजने की शक्ति, पॉजिटिव ऑप्शन है। तीसरा ऑप्शन है, फिल्में ऐसी कहानियां, कहानियों, संवादों और छवियों को सामने लाती हैं जो जीवन में हमसे दूर हो सकती हैं, ठीक है। तीस लास्ट ऑप्शन है, फिल्में एक वस्तुनिष्ठ माध्यम है जो छात्रों को एक ही तरीके से लिखा हुआ है यहाँ पे, तो ये गलत हो गया। एक ही तरीके से नहीं, क्योंकि कई तरीके से, क्योंकि हमने आपको ट्रिकी वीडियो में भी बता रखा है, अगर ही शब्द मिल जाए तो वो ऑप्शन नकारात्मक बन जाता है, तो ये गलत हो गया। बाकी सही है, कक्षा के भीतरी भीतर बाहरी दुनिया को लाती है, है ना, अनदेखे और अनसुने संदर्भों को खोजने की शक्ति से प्रेरित होती है, बात सही है। तो यहाँ पे आंसर जाएगा ए बी सी सही। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमसे दूर हो सकती हैं या हो चुकी हैं, उनको भी हम देख सकते हैं, है ना। बहुत सारी चीज़ें हैं ऐसे आगे भविष्य में, जैसे आप टेलीफोन देख रहे हैं, बेसिक वाला जो पहले होता था वो अब धीरे धीरे कम हो रहा है, एक, एक समय आएगा कि उसका यूज ही बिल्कुल बंद हो जाएगा। तो क्या है, वो टीवी पे आप देख सकते हैं, या डायनासोर विलुप्त हो रहे हैं, जैसे टाइगर की संख्या घट रही है, या जो चीज़ें आप नहीं देख सकते हैं भविष्य में, जो चीज़ें हमसे दूर हो सकती हैं उनको आप टेलीविज़न के माध्यम से देख सकते हैं। तो तीनों ऑप्शन सही है, ए बी सी इसका सही जवाब होगा। कक्षा में मानचित्र के प्रयोग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? मैप का प्रयोग आप करते हैं। मानचित्र एक सामाजिक राजनीतिक निर्मित है। चिरकाल से उत्तर को सदा सभी सामाजिक सांस्कृतिक सॉरी सामाजिक राजनीतिक संदर्भों में मानचित्र में ऊपर दर्शाया गया है। मानचित्र एक त्रिआयामी साधन है, जबकि हम दो आयामी दुनिया में रहते हैं। तीसरा लास्ट ऑप्शन है, शिक्षार्थियों में समय की अवधारणा को विकसित करने के लिए मानचित्र एक सहायक है। क्वेश्चन नंबर चार, यहाँ पे सही कथन एक ही है, वो है पहला।
कहा जा रहा है मान मानचित्र एक सामाजिक राजनीतिक निर्मित है, क्योंकि देखिए मानचित्र दो तरीके के होते हैं, एक होता है पॉलिटिकल वाला, राजनीतिक वाला, और एक होता है जो भौगोलिक वाला आता है होता है, ठीक है। तो ये क्या है, इसमें हम पूरा देख सकते हैं कि राजनीतिक एरिया क्या क्या है और सामाजिक एरिया क्या क्या है, ठीक है। यहाँ पे ये बात गलत कही गई कि हम दो आयामी दुनिया में है और मानचित्र त्रिआयामी होता है, ये कोई जरूरी नहीं है। तो यहाँ पे केवल पहला विकल्प सही होगा, आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। शिक्षार्थियों के जीवन से अधिगम को जोड़ने के प्रयास में सामाजिक विज्ञान के शिक्षक को क्या करना चाहिए? विषय वस्तु में विविध सांस्कृतिक दृष्टिकोणों को जानबूझकर एवं स्पष्ट रूप से शामिल करें, अच्छी बात है। विविध शब्द अपने आप में पॉजिटिव होता है, तो पहला ऑप्शन तो सही होगा। इसका मतलब ये हुआ कि जिसमें ए ऑप्शन है वो सही होगा, बी और सी इसमें ए नहीं, हटा दीजिए। अब आपके पास बचे दो ऑप्शन, अब देख लीजिए बी सही है या फिर सी सही है, इन दोनों में प्रभावशाली कौन सा है। कक्षा में शिक्षार्थियों को निजी एवं पारिवारिक, तो हमें बच्चे की पर्सनल लाइफ से क्या मतलब है, उसके पर्सनल लाइफ में क्या चल रहा है उससे हमें मतलब नहीं है। ए और सी सही हो जाएगा। विविध सांस्कृतिक दृष्टिकोण और यहाँ पे शिक्षार्थियों को अपने उदाहरणों एवं अनुभवों को कक्षा में साझा करने के लिए मौका दें, ये बात बिल्कुल सही होगी। तो क्वेश्चन नंबर पांच आंसर जाएगा ए और बी सही है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या छह के लिए। इतिहास पढ़ाते वक्त वंशावली चार्ट का प्रयोग क्यों होता है? वंशावली जो चार्ट होता है ना कि पंद्रह से छब्बीस से ये युद्ध हुआ, फिर उसके बाद ये हुआ, फिर ये हुआ, इसमें ये वंश के लोगों ने शासन किया, इसमें ये किया, इसमें ये किया, तो ये वंशावली जो चार्ट होता है इसका प्रयोग क्यों किया जाता है? किसी साम्राज्य या वंश के वर्धन एवं विकास को चित्रित करने के लिए अनुक्रम एवं अनुक्रम मतलब वही सीक्वेंस एक क्रम, प्रकारात्मक संबंधों को दर्शाने के लिए, एक कालक्रमिक रूपरेखा देने के लिए, शिक्षार्थियों में स्थान की अवधारणा को विकसित करने के लिए। प्रश्न संख्या छह आपके सामने। अब देखिए यहाँ पे जो उत्तर दिए हुए हैं ये तीन तीन के ऑप्शन में दिए हुए हैं, तो एक ऑप्शन कोई ना कोई गलत तो होगा ही। चलिए पहले ऑप्शन को एक बार देखते हैं। किसी साम्राज्य या वंश के वर्धन एवं विकास, बिल्कुल सही, वंशावली के माध्यम से हम बता सकते हैं कि पहले कौन वंश आया, इसके बाद किस वंश ने शासन किया, इसके बाद किसने, तो ये तो सही होगा। एक क्रम भी बना रहेगा तो अनुक्रम वाली बात भी सही है। एक कालक्रमिक, एक काल मतलब डेट वाइज, ठीक है, वंशानुक्रम से हमें डेट वाइज भी पता चलता है कि सत्रह सौ तक किसने शासन किया, अठारह अठारहवीं सदी में किसने किया, उन्नीसवीं सदी में। तो ये तीन ऑप्शन सही है, अर्थात इसका आंसर हम लगाएंगे ए और बी सही है। वंशावली से हम स्थान के बारे में जानकारी नहीं बता सकते वंशावली चार्ट के माध्यम से, तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट के साथ। दृष्टिबाधित शिक्षार्थियों के साथ कार्य करते समय एक सामाजिक विज्ञान शिक्षक को किस प्रकार से शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में अनुकूलन करना चाहिए? यथोचित विराम तथा पुनरावृत्ति के लिए स्पष्ट एवं उच्च आवाज में बोलना, विविध प्रकार के आकर्षक दृश्यों वाले कार्यपत्रों का प्रयोग करना, मौखिक संकेतों द्वारा कल्पना करने के अवसरों को उत्पन्न करना, कक्षा में चर्चा के दौरान टेक्सटाइल यानी स्पर्श करने वाली सामग्री को शामिल करना। तो यहाँ पे अभी आगे कूट दिए हुए हैं, पहले आप इसमें से देखिए कौन सा अनुकूल होगा दृष्टिबाधित बच्चे के लिए। प्रश्न संख्या सात आपके सामने। आकर्षक दृश्यों का प्रयोग करने से कुछ होगा? जब बच्चे को दिखाई नहीं पड़ रहा तो बी वाला ऑप्शन हटा दीजिए। बाकी यहाँ पे कहा जा रहा है संकेतों द्वारा, तो ठीक है भाई बच्चा देख नहीं सकता सं, लेकिन संकेतों द्वारा अगर कल्पना करने के अगर आप अवसर उपलब्ध करा रहे हैं, वही मौखिक संकेत बोल करके, बोल करके अगर आप कुछ बता रहे हैं, सुन तो लेगा बच्चा, देख नहीं पा रहा, कोई बात नहीं है, यहाँ पे हम अवसर उपलब्ध करा सकते हैं, ठीक है। और स्पष्ट और उच्च आवाज में बोले, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये वाला हटा दीजिए, आपके पास ऑप्शन बचा ए और सी और डी, ठीक है। स्पर्श करके बच्चा सीखेगा जो दृष्टिबाधित है, तो ए सी और डी यहाँ पे किस ऑप्शन में है प्रश्न संख्या सात, तो ये है दूसरे ऑप्शन में। नहीं समझ में आया एक बार फिर देखिए, दृष्टिबाधित बच्चा है तो दृश्य वाले कार्यपत्रों का प्रयोग करना निरर्थक हो जाएगा, हटा दीजिए। दृष्टिबाधित बच्चा अगर आप उच्च आवाज में बोलेंगे, देख नहीं पा रहा है, अगर आप स्पष्ट और उच्च आवाज में बोलेंगे तो सुन करके तो समझेगा, तो ये सही हो गया, ठीक है। मौखिक संकेतों द्वारा कल्पना करने के अवसर को आप उत्पन्न करें। संकेत मतलब ये नहीं कि आप हाथ चला करके ही दिखाएं, मौखिक संकेत बोल करके कुछ आप ऐसे संकेतों में बचाएं, बताएं कि जैसे आपने बता दिया कि किसी चीज को अगर आप टच करते हैं, वो चीज छूने में बहुत सॉफ्ट है तो ये हो सकती है, है ना, भारी है तो लोहा हो सकता है, इस तरीके से आप संकेत बता सकते हैं। तो ए सी डी सही है, इसलिए इसका दूसरा विकल्प सही होगा। सामाजिक विज्ञान शिक्षण में प्रोजेक्ट विधि के कथनों पर विचार करिए, प्रोजेक्ट मेथड। आठवां प्रश्न आपके सामने, एक ऑप्शन यहाँ पे गलत होगा क्योंकि तीन तीन के जोड़े दिए हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे कहा जा रहा है पूर्ण रूप से शिक्षक केंद्रित है। प्रोजेक्ट विधि जो है पूर्ण रूप से शिक्षक केंद्रित नहीं है, बाल केंद्रित होती है। बालक को उसकी आवश्यकता रुचि के हिसाब से प्रोजेक्ट वर्क दिया जाता है। तो सी हटा दीजिए। उपयोगितावादी दृष्टिकोण से प्रेरित है, विद्यार्थियों को खोजी बना देती है, क्यों? क्योंकि प्रोजेक्ट देंगे तो बच्चा कुछ खोज करके लिखेगा, अपना नोट करेगा, प्रोजेक्ट तैयार करेगा। स्वनिर्देशित क्रियाकलाप बच्चा खुद करेगा। तो यहाँ पे एक ऑप्शन को हटा करके बाकी सही है, ए बी डी सही है, तो आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर थर्ड। अन्वेषण को इच्छुक रचनात्मक दृष्टिकोण से एक सामाजिक विज्ञान की शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों को किस रूप में देखेगी, सही विकल्प का चयन करिए। सामाजिक प्रक्रियाओं में खोज, तो खोज को हम वैसे भी कल्पना की भी बात हम करते हैं। अब आपके पास यहाँ पे क्या बचा, समस्याओं के समाधान के लिए सुझावों को कोशिश करने वाले, देखिएगा यहाँ पे ये भी सही है। विवादास्पद मुद्दों को उच्चतर शिक्षा के साथ चर्चा करने के लिए स्थगित करना गलत है। चर्चा करना ठीक था, चर्चा करने को हम स्थगित क्यों कर रहे हैं, चर्चा करने के तो हमें अवसर देने हैं। तो ए बी सी तीन सही है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे दूसरा सही होगा। सामाजिक विज्ञान के पाठ्यचर्या को अधिक समावेशी बनाने में कौन सहायक हो सकता है? पाठ्यचर्या को जेंडर संबंधित मुद्दों से जोड़ना, मुद्दों से जोड़ना, आप जेंडर वाले मुद्दों को जोड़ रहे हैं यहाँ पे। दूसरा ऑप्शन देखिएगा, कक्षा में एक रूप निर्देश एवं एक निश्चित, बिल्कुल गलत हो गया। ये तो बिल्कुल गलत हो गया कि आप एक रूप निर्देश दे रहे हैं और एक ही निश्चित शिक्षण शैली का प्रयोग कर रहे हैं, गलत हो गया ये। क्योंकि अगर आपने बहुबुद्धि का सिद्धांत भी पढ़ाया, अगर आपने एनसीएफ भी पढ़ाया तो उसमें एक ही शैली का प्रयोग नहीं करते हम शिक्षण में, अपने कई तरीके से पढ़ाते हैं। जिस तरीके से आवश्यकता होती क्लास में, जिस तरीके से टॉपिक होता है उस तरीके से हम पढ़ाते हैं। आपको अधिक समावेशी बनाना है, समावेशी बनाना मतलब सबको एक साथ लेकर के चलना है, लिंग, धर्म, जाति किसी भी आधार पर भेदभाव नहीं करना है। यहाँ पे कहा जा रहा है एक परीक्षा पत्र सभी के लिए, मतलब सभी के लिए एक ही जैसी परीक्षा पत्र, तो ये क्या सही होगा? अगर हम मान भी लें कि अगर हम एक जैसी परीक्षा, यहाँ पे परीक्षा नहीं लिखा है, परीक्षा पत्र लिखा है, ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम मान भी लें कि ये सही है तो हमारे पास ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है कि हम तीन तीन का कपल लेकर के चलें। यहाँ पे दिया हुआ है बी सी डी, ये हो नहीं सकता क्योंकि हमें देखिए कौन सा सहायक आपको देखा जा रहा है, तो ये तो गलत हो गया। अब आपके पास ऑप्शन बच रहे हैं कौन कौन से, ए सही है और विभिन्न स्रोतों को शामिल करना भी सही, तो ए और सी यहाँ पे सही हो जाएगा। आंसर हम लगाएंगे ऑप्शन नंबर टू के साथ। अगला देखिए, विद्यार्थियों को विवेचनात्मक होना क्यों सीखना चाहिए? कमियों को इंगित करने के लिए, समाज में यथास्थिति बनाए रखने के लिए, ये समझने के लिए कि उनकी खुद की जिंदगी, अच्छा मुद्दे उनकी खुद की जिंदगी से कैसे जुड़े हुए हैं। सबसे अच्छा है यहाँ पे बच्चा क्या है, खुद पे फील करेगा, खुद से जोड़ करके देखेगा, तो यहाँ पे तीसरा विकल्प सही होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड। निम्नलिखित उदाहरणों में विविधता को दर्शाने वाले उदाहरण का चयन करिए जिसमें विविधता की बात कही जा रही हो। बहुत आसान क्वेश्चन है ये, इससे आसान नहीं मिलेगा आपको। और ये प्रश्न जो आप पढ़ रहे हैं ये उन्नीस में पूछे गए हैं सीटेट की परीक्षा में। सरोज को स्कूल जाने का मौका मिले जबकि निर्मला को नहीं, तो ये तो बात गलत हो गई भाई, भेदभाव हो रहा है। एलन एक गरीब परिवार से जबकि साइमन का परिवार बहुत अमीर है। क्या लग रहा है आपको, ये सही है? नहीं, यहाँ भेदभाव हो रहा है। आपको विविधता चयन करना है।
रघु सुरेश को फुटबॉल की टीम में शामिल नहीं करना चाहता क्योंकि वे समाज के खास समुदाय से आता है, यहाँ पे भी गलत। परितोष को अच्छी बंगला आती है, वहीं सुचिता जो है हिंदी बोलती है, यहाँ पे विविधता है ना, किसी को बंगला आ रही है किसी को हिंदी आ रही है, तो यहाँ पे विविधता है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ। एक स्कूल के सामाजिक विज्ञान के शैक्षणिक भ्रमण में जीरो, बोमडिला, नामदफा राष्ट्रीय उद्यान, तवांग तथा लिशांग गांव को शामिल किया गया। किस माध्यम से विद्यार्थियों को आप भ्रमण किए गए दो राज्यों को? अब आपसे ये पूछा जा रहा है कि नामदफा राष्ट्रीय उद्यान, तवांग, लिशांग ये कहाँ से संबंधित हैं? तो आपको पता होगा नामदफा जो है ये अरुणाचल प्रदेश से संबंधित है। अब अरुणाचल प्रदेश किस ऑप्शन में है? एक ही ऑप्शन ऐसा है, आप लगा दीजिए अरुणाचल प्रदेश और मणिपुर एक मानचित्र पर दिखा करके आप ये सब कुछ बच्चे को समझा सकते हैं कि यहाँ पे बोमडिला है, यहाँ पे नामदफा है, यहाँ पे तवांग गांव है, यहाँ पे लिसांग गांव है, ऐसे आप समझा सकते हैं। क्योंकि नामदफा राष्ट्रीय उद्यान जो है ये पूर्वी हिमालय जैव विविधता स्थल का सबसे बड़ा संरक्षित क्षेत्र है और ये पूर्वोत्तर भारत में अरुणाचल राज्य अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। बोमडिला दर्रे की बात करें तो ये भी अरुणाचल प्रदेश के तवांग और तिब्बत को जोड़ता है। यहाँ पे तवांग की बात कही जा रही ना, तो ये अरुणाचल प्रदेश की बात है यहाँ पे, और यहाँ पे इसीलिए इसका आंसर क्या जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड के साथ। सामाजिक विज्ञान की समसामयिक सम, समझ अध्यापकों को निम्नलिखित सभी को करने को प्रोत्साहित करती, केवल इसको छोड़ के। मतलब आपसे प्रश्न क्या पूछा जरा समझिए। सामाजिक विज्ञान की समसामयिक समझ अध्यापकों को निम्नलिखित में से किसको प्रोत्साहित नहीं करती, ये आपसे प्रश्न पूछ रहा है, क्योंकि लिखा है ना केवल इसको छोड़ करके। तो यहां पे कहा जा रहा है स्वयं के अनुभव, ये तो बात सही है। प्रश्नों के समान उत्तर देने के लिए, देखिए प्रश्नों के समान उत्तर का मतलब सभी बच्चे एक जैसे उत्तर दें, नहीं, ये गलत हो जाएगा, और जो गलत है वही इसका सही है, क्योंकि क्वेश्चन आपसे निगेटिव फॉर्म में पूछा जा रहा है। तीसरा क्यों सही है? क्योंकि यहाँ पे कहा जा रहा है कि शिक्षार्थियों को दिए गए विषय वस्तु पर प्रश्न बनाने की क्षमता के साथ प्रशंसा करना बहुत अच्छी बात है भाई, अच्छा कार्य कर रहा है अगर हम उसकी प्रशंसा कर रहे हैं, है ना, यहाँ पे भी हम अवसर दे रहे हैं, तो ये सब क्या है, पॉजिटिव है। ये निगेटिव है और निगेटिव ही आपसे पूछ रहा था, केवल इसे छोड़ करके, तो आंसर क्या जाएगा ऑप्शन नंबर टू के साथ। नहीं समझ पाए, देखिए केवल इसको छोड़ करके, मतलब एक ऐसा ऑप्शन है जो सामाजिक विज्ञान की समसामयिक समझ के लिए प्रोत्साहित नहीं करता। यहां पे क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि समान उत्तर देने के लिए आप कह रहे हैं, हम एक जैसा उत्तर देने के लिए हम बात नहीं करते कि सभी बच्चे एक जैसा रटा रटाया उत्तर दें, सभी बच्चे अपनी अभिव्यक्ति करें, अपने शब्दों में उत्तर को देंगे तो वो ज्यादा बेहतर होगा। निम्नलिखित में से जेंडर रूढ़िवादिता का उदाहरण नहीं है। सिर्फ लड़कों को फुटबॉल टूर्नामेंट के लिए ये तो है, सिर्फ लड़कियों को ये भी है। हालांकि कक्ष लड़के कक्षागत चर्चा में दबदबा बनाने का प्रयास करते हैं, लेकिन लड़कियों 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 एवं लड़कों दोनों की सहभागिता को प्रोत्साहित किया जाता है। सही हो गया।
यही सही है क्योंकि इसमें दोनों की बात कही जा रही है। तो पंद्रहवां का तीसरा विकल्प सही होगा। यहाँ पे हम अलग अलग कर रहे हैं, अलग अलग पंक्ति में बैठा रहे हैं, तो ये गलत है क्योंकि पूछ क्या रहा है, जेंडर रूढ़िवादिता का उदाहरण नहीं है, जिसमें भेदभाव किया जा रहा है वो उदाहरण है, जिसमें भेदभाव ना किया जा रहा वो उदाहरण नहीं होगा। अगला देखिए, सामाजिक विज्ञान शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए क्या आवश्यक होगा, किस तरीके से आप अपने शिक्षण को प्रभावशाली बनाएंगे। अतीत के सभी सांस्कृतिक प्रथाओं को बनाए रखना, साहित्यिक स्रोतों का समालोचनात्मक विश्लेषण करना चाहे वो कितनी भी पुरानी हो, सभी गैर शाब्दिक स्रोतों का निष्कासन करना, स्रोतों के ट्राई ट्राई एंगुलेशन यानी त्रिकोणीय को प्रमुखता देना। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको क्लास का मैसेज मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 16 आपके सामने, यहाँ पे आंसर होगा बी और डी सही है, अर्थात साहित्यिक स्रोतों का समालोचनात्मक विश्लेषण करें चाहे वो कितनी भी पुरानी हो, आपको विश्लेषण करना होगा। जो साहित्य स्रोत हैं जहाँ से हमें पता चलता है कि कौन कौन सी चीज़ें हमारी पहले थी, चली आ रही, जो आपने पढ़ी हड़प्पा की खुदाई में, मोहनजोदड़ो, ये सब जो आपने इतिहास पढ़ा है उसका विश्लेषण करिए कितना भी पुराना हो, ठीक है, ये सबसे अच्छा तरीका है। और डी में कहा जा रहा है स्रोतों के ट्राई यानी त्रिकोणीय को प्रमुखता देना, ये भी अच्छी बात है। यहाँ पे आप ऑल ओवर देख रहे हैं, है ना, तो यहाँ पे बी और डी दोनों सही होगा। निष्कासित करना गलत हो जाएगा, हम निकालेंगे क्यों, गैर शाब्दिक स्रोत है, गैर शाब्दिक है, कुछ ना कुछ तो निशान या कुछ संकेत तो हमें मिलते हैं, निष्कासित नहीं करना है। आगे बढ़ते हैं, कक्षा में सामाजिक न्याय के प्रति संवेदनशीलता को प्रोत्साहित किया जा सकता है, कैसे करेंगे सामाजिक न्याय? देखिए दंड देने की बात कही जा रही, गलत हो गया ना। चर्चा में शामिल करना अच्छी बात है, ये भी सही है, शामिल कर रहे हैं ये भी सही है, तो एक ही गलत है यहाँ पे, उसको हटा दीजिए, बाकी ए बी सी सही है, अर्थात इसका दूसरा विकल्प सही होगा। क्वेश्चन नंबर 18, इतिहास शिक्षण शास्त्र प्रयास करेगा, क्या प्रयास करेगा? सही विकल्प इसमें से आपको चुनना है। ये जो सही विकल्प लिखा है ये ऑप्शन के बाद लिखा था, बट हमने इसको थोड़ा एक साथ लिख दिया है। क्वेश्चन नंबर 18, इतिहास का निर्माण स्रोतों पर आधारित होता है, बात तो सही है। इतिहास सामाजिक प्रक्रियाओं में निरंतरता और बदलाव को खोजे, ये भी बात सही है। इतिहास व्याख्यानों के विवेक से संलग्न हो तथा प्रमुख समुदाय के विचारों को अनुमोदित करे। देखिए व्याख्या इसमें भी ज़्यादा जरूरी नहीं होती क्योंकि ये प्रामाणिकता की बात करता है। इतिहास घटनाओं को एक साल विशेष के राजनीतिक सामाजिक राजनीतिक संदर्भों में रख करके देखें, ये भी बात सही है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 18 आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर 2 के साथ, ए बी डी सी गलत है, बाकी सारे सही हैं, तो इसका दूसरा विकल्प सही होगा।
उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। One Day Exam Study और एनसीईआरटी 6 7 8 की कंप्लीट वीडियो हमने बना रखी है। ईवीएस और इसी के साथ ईवीएस 3 4 5 के लिए और एसएसटी के लिए 6 7 8 की भूगोल, इतिहास और नागरिक शास्त्र, उसके वीडियोस की प्लेलिस्ट के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में मिल जाएंगे, देख लीजिएगा। आप पेपर 2 में भी बहुत अच्छा स्कोर करेंगे।